Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel I Q students point. So guys, हमारी जो यूनिट है कौन सी, fourth unit environmental pollution and control वाली, इस यूनिट का जो हमारा लास्ट टॉपिक है पॉल्यूशन कंट्रोल मेजर और पॉल्यूशन केस स्टडीज़, ये बचा है। इसके बाद आपकी जो पूरा सब्जेक्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा और फिर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ देखेंगे। ठीक है, सो इस टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं बिना लेट करे, ताकि हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ पर जल्दी से पहुँच जाएँ। बाकी मैंने स्टार्टिंग की वीडियो में ऑलरेडी आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रखे हैं, आपने अगर वो नहीं देखे हैं तो आप वो भी देख सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, सो let's start. Bharat में हमेशा से नदियों को पूजनीय माना जाता है, ये तो आपको भी पता है, लेकिन आज के टाइम पे नगरीकरण की सभ्यता है, पॉलीथिन है, कूड़ा कचरा है, इन सभी ने नदियों को बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिया है, बहुत ज़्यादा, जिसका इफ़ेक्ट जो है आज हमारे समाज पर बहुत गंदा पड़ रहा है। बीमारियों के लोग शिकार हो रहे हैं। गंगा, यमुना, कृष्णा और कावेरी हो, सभी नदियों के साथ पॉल्यूशन अपनी अपनी प्रॉब्लम्स को झेल रहा है। इन नदियों के मैदानों में आने के साथ ही इसमें सिंचाई के लिए नहरों के लिए एक जो जाल के हेल्प से पानी लगाया जाता है, जिससे आगे के मैदान क्षेत्र में रहने वाले लोग के लोगों को पानी की मात्रा भी कम मिल पा रही है, उनको पानी इतना नहीं मिल पाता है। और अभी नदियों में बहने वाले पानी, नाले, चश्मों आदि, इन सभी का जो होता है पानी इनके अंदर इंक्लूड होता है, जो अपने साथ कचरा और केमिकल्स वगैरह सभी चीज़ों को साथ में रखता है। नदियों तालाबों के जो पानी है और जो ज़मीन का पानी है उसको तो इंसान ने ऑलरेडी पॉल्यूटेड कर दिया है। प्रदूषित करने में इसमें सागर के जल को भी नहीं छोड़ा, बिल्कुल नहीं छोड़ा, क्योंकि आपको पता है जब समुद्र से तेल लाया जाता है तो ना जाने कितना टन तेल बह जाता है, कभी कुछ हो जाता है, कभी कुछ हो जाता है, जिससे समुद्र का पानी भी ख़राब होता है, उसमें रहने वाले जानवरों को भी नुकसान झेलना पड़ता है और बहुत सारी चीज़ें क्रिएट होती हैं जो बहुत ख़राब होती हैं। फिर उस तेल को साफ़ करने के लिए गवर्नमेंट का कितना अरबों खरबों पैसा लगता है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हैं। तो जी वहाँ के जो अब ये वाली चीज़ है कि वहाँ के लोगों का जीवन यापन पर्यटकों को अलग-अलग तरीके से बेचकर होता है। उन बस्तियों में किसी भी प्रकार के शौचालय की व्यवस्था नहीं होती है, किसी भी तरीके की कोई भी प्रोवाइड नहीं होती हैं चीज़ें। अलग-अलग टेक्निक के डेवलपमेंट की वजह से सागर के जल में बहुत बड़े-बड़े जहाज़ चलते हैं जो यात्रियों को लाने ले जाने के लिए काम आते हैं। दिल्ली में प्रवेश के टाइम पर यमुना नदी के पानी की गुणवत्ता बहुत ही अच्छी होती है, लेकिन उसके आगे लगभग 48 किलोमीटर तक का भाग जो है वो पॉल्यूटेड है। तो इस नदी का जल जो है घरेलू उपयोग के लिए, जल सिंचाई के लिए और पीने के लिए, इन सब के लिए किया जाता है, क्योंकि दिल्ली का लगभग 57% अपशिष्ट यमुना में ही फेंका जाता है। ये उस चीज़ के लायक रह ही नहीं पाता बेचारा कि इसको हम ऐसे तरीके से यूज़ कर सकें।
पॉल्यूशन को हमने पढ़ा है, पॉल्यूशन हमारे बहुत प्रकार का है। पॉल्यूशन को हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था, air pollution, water pollution, soil pollution, thermal pollution, बहुत तरीके के पॉल्यूशन, ठीक है। तो उन सभी पॉल्यूशन में हमने पढ़ा था कि भाई साहब ये पॉल्यूशन होते कैसे हैं। तो जी ये जो पॉल्यूशन है ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, किसकी वजह से हुआ, वो हमने डीपली पढ़ा। लेकिन अब की जो क्लास है हम इसमें पॉल्यूशन के साथ इसको लेकर क्या एक बड़े बड़े मुद्दे रहे हैं ना, उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो सरकारी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भारत की आधी से ज़्यादा नदियाँ पॉल्यूशन के अंडर में आती हैं, पॉल्यूटेड हैं। सेंट्रल जो पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है उन्होंने बोला कि पॉल्यूटेड जो नदियाँ हैं उनकी संख्या पिछले पाँच वर्षों में बहुत बढ़ गई है। हम ये देखते हैं कि नगरों का जो गंदा पानी है नदियों में 75% तक बन जाता है। नगरों का जो कूड़ा कबाड़ा कचरा है वो सब नदियों में जाकर इकट्ठा हो जाता है, जो बहुत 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 ख़तरनाक बात है और हमें झेलनी पड़ती है। ठीक है स्टूडेंट, अब बात आती है हमारे there are many reason for the pollution of rivers in India. Bharat में नदियों के प्रदूषण के कई कारण हैं। पहला है हमारा औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन। भाई इंडस्ट्रियलाइजेशन फैक्ट्रीज बहुत बन गई हैं, लोग तकनीक के चक्कर में बहुत आगे बढ़ रहे हैं और उस टेक्निक की हेल्प से ही लोगों लोग लोगों को मार रहे हैं। इनफैक्ट वो खुद भी नहीं रहेंगे, एक वक्त ऐसा आएगा। ऑब्वियसली बात है, दूसरों को दूसरों के लिए गड्ढा खोदोगे तो उसमें भी एक दिन गिरोगे ही। और हमारा औद्योगिकरण सबसे पहला पॉइंट रखा जाता है। दूसरा जो है हमारा धार्मिक और सांस्कृतिक क्रियाएं रखी जाती हैं, ठीक है। तीसरा है हमारा शहरीकरण, जो शहरीकरण बहुत बढ़ गया है, लोग कचरे में कूड़ा ना फेंक कर नदियों के किनारे कहीं भी फेंक देते हैं, वो उड़ उड़ के कुछ करके इधर उधर पहुंच जाता है, ठीक है। उसके बाद है हमारा कृषि क्षेत्र से प्रवाहित जल अनुसूचित कृषि क्रियाएं। भाई कृषि क्षेत्र से प्रभावित जल जो है वो ख़राब हो जाता है, पॉल्यूटेड हो जाता है। जैसे मरे हुए शव नदियों में बह जाते हैं, जानवरों के शव बह जाते हैं, या बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसी जो नदियों में पानी में जाकर मिल जाती हैं। जैसे कृषि के लिए एक ढंग का पानी नहीं रहता और उसका हमें सामना करना पड़ता है और वो सामना बहुत ख़तरनाक साबित होता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने जो अभी तक देखे हैं नदियों को प्रदूषित होने वाले बहुत सारे कारण देखें, क्योंकि हम जाने अनजाने में खुद भी नदियों को पता नहीं कितना गंदा कर देते हैं, हमें खुद नहीं पता होता कि हमारे एक छोटे से कागज़ फेंकने से भी वो जगह पॉल्यूटेड हो सकती है। एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा ये चीज़ें अब देखी जाने लगी हैं कि कितनी ज़्यादा ये सब कुछ तादाद में पॉल्यूशन बढ़ने लगा है। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है वैसे वैसे ही सब चीज़ों का भी डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा होता जा रहा है, ठीक है। तो ये जो आपका फर्स्ट वाला टॉपिक है स्टूडेंट, पॉल्यूशन कंट्रोल मेजर वाला, ये ख़त्म हो गया है। अब हम नेक्स्ट अपना टॉपिक जो है पॉल्यूशन केस स्टडीज़, उसको कंटिन्यू करते हैं। और उसमें सबसे पहला पॉल्यूशन केस स्टडीज़ में है हमारा गंगा एक्शन प्लान।
गंगा एक्शन प्लान क्या है? भारत देश में गंगा नदी को पवित्र नदियों में से एक माना जाता है। नदियों में सॉलिड वेस्ट फेंके जाने की वजह से, धार्मिक रीतियों के चलते गंगा जैसी पवित्र नदियाँ दिन प्रतिदिन बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रही हैं, जिसकी वजह से भारत ने 1985 में नदियों की सफाई के लिए गंगा कार्रवाई योजना मतलब गंगा एक्शन प्लान स्टार्ट करा था। ठीक है, तो 1985 में जब इसको स्टार्ट किया गया उसके टाइम पर इसमें बहुत फोकस रखा गया, बहुत फोकस रखा गया और इस योजना को आगे बढ़ाते हुए गंगा एक्शन प्लान वन 1986 और 1993 तक इसको कंटिन्यू चलाया गया। और इसको चलाने के साथ ध्यान रखा गया कि इसके अंदर कोई भी कूड़ा कचरा ना फेंके, किस किस तरीके से कितना पैसा लगाकर सफाई करनी है, क्या करना है, सारी चीज़ों को इसमें इंक्लूड किया गया। ठीक है, तो इस योजना के दूसरे चरण में गंगा की सहायक नदियाँ यमुना, गोमती और दामोदर की सफाई भी इसमें शामिल की गई और इसके साथ इसमें गंगा एक्शन प्लान में ही इनको भी जोड़ दिया गया, कोई अलग इनके लिए नहीं बनाया गया। गंगा नदी आज के टाइम में भारत की प्रदूषित नदी में से एक है। इसमें लगभग डेली एक बिलियन लीटर सीवेज डाला जाता है। गंगा के लिए मतलब गंगा के प्रति हंड्रेड मिलीलीटर जल में से छः हज़ार से ज़्यादा कालीफार्म जीवाणु पाए जाते हैं, जो इंसान की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है, बहुत ही ज़्यादा। तो जी हमारे गंगा एक्शन प्लान के लिए जो हमारी पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, उन्होंने सेंट्रल गंगा पॉल्यूटेड का पॉल्यूशन का गठन किया था और वो 1985 में ही जो ये गंगा एक्शन प्लान के नाम से रखा गया है, ठीक है। और इसको हमने आगे तक देखा है कि 1986 से 1993 तक ये चलता रहा। अब आ जाओ हमारा इसी के अंदर जो था कि इसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। गंगा में रेत खनन के लिए डायरेक्ट रूल्स वगैरह होने चाहिए, गंगा निगरानी केंद्र की स्थापना होनी चाहिए, गंगा बेसिन के लिए जीआईएस डेटा भी होना चाहिए, या फिर वनस्पतियों को स्टोर कैसे करके रखना है, सेव कैसे करके रखना है, उसको देखना चाहिए। चार धाम यात्रा के लिए सार्वजनिक सुविधाएँ होनी चाहिए, कचरे और स्वच्छता के ध्यान में रखते हुए एक अलग से डिपार्टमेंट होना चाहिए। गंगा के किनारे बसे शहरों में सीवेज का जो पूरा प्रोसेस है, सब कुछ है, वो गंगा से कहीं दूर बनाना चाहिए ताकि हमारी नदी पॉल्यूशन से बच सके। लोगों को वहाँ पर अवेयर करना चाहिए, बताना चाहिए कि क्या डस्टबिन अलग अलग लगाने चाहिए कि कूड़ा कचरा यहाँ फेंको। लोगों को बताना चाहिए ये सब चीज़ों के बारे में। खुले नालों के सीवेज के ट्रीटमेंट्स कराने चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से कंट्रोल को देखा जाता है। अब हमारा दूसरा आता है दिल्ली एयर पोल्यूशन का। दिल्ली वायु प्रदूषण का लेवल दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, ये तो आप भी जानते हैं। दिल्ली में प्रदूषण की स्थिति इतनी ज़्यादा भयानक हो गई है कि एक इंसान पंद्रह से बीस सिगरेट पीने पिएगा ना, तब जाकर उसको इतना प्रभाव पड़ेगा जितना हमें इस पॉल्यूशन से पड़ता है। मतलब अगर आप सिगरेट भी नहीं पी रहे हो तो सीधा ऊपर जा रहे हो, उससे बेहतर है सिगरेट पी लो। खैर मत पीना, कभी बोलो घर वाले मुझे पकड़े आके, मजाक था। तो भाई इन्होंने बोला है कि पंद्रह से बीस सिगरेट तक का जो धुआँ है वो पॉल्यूशन के ज़रिए हमारे अंदर जा रहा है। ऊपर से सिगरेट पीने वाले लोग, आप लोगों की नॉलेज के लिए मैं आपको बता दूँ, एक सिगरेट हमारी ज़िंदगी के ग्यारह दिन कम कर देती है। ये ऐसा साइंटिस्ट के अनुसार मैंने आपको बताया है। साइंटिस्ट ऐसा बोलते हैं खोजबीन करने के बाद कि सिर्फ एक सिगरेट हमारे ज़िंदगी के ग्यारह दिन कम कर देती है। तो पंद्रह बीस सिगरेट का धुआँ पॉल्यूशन से जो जा रहा है वो हमारी ज़िंदगी को कितना कम कर रहा है। बीपी, कैंसर, शुगर जैसी बीमारियों को बढ़ा रहा है और बीमारियों से तो इंसान ऑटोमेटिकली ऊपर पहुँचेगा सीधा बिना टिकट के। तो ये वाली चीज़ है कि हमारे जो विशेषज्ञ हैं वो बताते हैं कि दिल्ली में ख़राब वायु की वजह से लोगों पर दिन बर दिन बहुत असर पड़ता जा रहा है। भारतीय शोधकर्ताओं के एक अध्ययन में पता लगा कि बीमारियों को बढ़ावा देने के लिए, मृत्यु को, मृत्यु आने के लिए सबसे ज़्यादा जो इफ़ेक्ट कर रहा है वो है पॉल्यूशन, ना कि कोई और चीज़। ठीक है, विश्व की 18 परसेंट आबादी भारत में रहती है, जिसमें से 26 परसेंट लोग वायु प्रदूषण की वजह से ही मर जाते हैं। भारत में हर टाइम आठ में से एक मौत जो है वो सिर्फ पॉल्यूशन की वजह से होती है। और ये जो है हमारे लैंसेट प्लेनेट हेल्थ 2018 पत्रिका में छपा था इस बात के बारे में कि टोटल आठ लोगों में से हर घंटे कोई एक ऐसा शख्स होता है जो पॉल्यूशन की वजह से मरता है, हर घंटे। ठीक है, तो जी भारत में बहुत सारे तरीके के जो हैं प्लान्स वगैरह या जो भी चीज़ें चलाई गई हैं इसको ध्यान में रखकर जो इसको कंट्रोल कर सके, कुछ कर सके। ठीक है, भारत के हर राज्य में मृत्यु, रोग और आयु और वायु प्रदूषण का असर बहुत ज़्यादा हो रहा है। 2017 की हम बात करें तो 12.4 लाख लोगों की मृत्यु हुई थी एयर पॉल्यूशन की वजह से, जिसमें से 6.7 लाख की लोगों की मृत्यु जो हुई थी वो पार्टिकुलेट मैटर और 4.8 लाख लोगों की मृत्यु प्रदूषित हवा की वजह से हुई थी, जिसमें से ज़्यादातर लोग 70 साल की उम्र के थे। ठीक है, अब अब ऑब्वियसली बात है, इंसान जब बच्चा होता है तब और जब बूढ़ा हो जाता है तब, दोनों ही स्टेज में वो बहुत कमज़ोर होता है, बहुत नाजुक होता है। और उस टाइम पर बच्चों को और बड़ों को बहुत ज़्यादा ये इफ़ेक्ट हुआ इस चीज़ का। ज़्यादातर जो है सत्तर साल की उम्र के लोग ही मरे थे। I C M R, Public Health Foundation of India, Institute for Health Metrics and Evaluation या फिर स्वास्थ्य मंत्रालय, इन सब पर बातचीत करते रहते हैं, प्रोजेक्ट्स बनाते रहते हैं, सब कुछ करते रहते हैं। और वो स्वास्थ्य से नुकसान पहुंचने वाली चीज़ों को ख़त्म करने के लिए कोशिश करते हैं कि भाई कुछ हम कर सकें इसके बारे में।
इसके लिए बाहरी वातावरण में होने वाले प्रदूषण के साथ साथ घरेलू वातावरण जो है उस, वो भी बहुत ज़्यादा जिम्मेदार है, बहुत ज़्यादा। इससे रिलेटेड रिपोर्ट हमारे भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद जो है उसमें रिपोर्ट जारी करते हुए प्रोफेसर बलराम भार्गव ने बोला था कि देश के अलग अलग राज्यों में एयर पॉल्यूशन की वजह से स्वास्थ्य पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। इसकी मदद से वायु प्रदूषण की वजह से होने वाली बीमारियों को रोकथाम करने के लिए हमें कुछ करना चाहिए। इस तरीके से हमें पता लगा कि भारत के बहुत सारे स्रोत ट्रांसपोर्ट या निर्माण कार्य, उद्योग, थर्मल पावर प्लांट हैं जिनमें से धुएँ निकलते हैं, घरों और व्यावसायिक ठोस ऊर्जा वाले इस्तेमाल हैं, कूड़ा और कृषि कचरों को जलाना है, डीजल जनरेटर का यूज़ करना है, इन हाँ सड़क मतलब बहुत सारी चीज़ की सड़क की साफ़ सफाई नहीं है कुछ, तो इन सब चीज़ों को बहुत ध्यान में रखते हुए हमारे भार्गव जी ने बोला कि इन सब चीज़ों से हमारा बहुत इफ़ेक्ट पड़ रहा है, इंसान मरते जा रहे हैं, तो हम इन चीज़ों पर ध्यान देंगे और दिल्ली एयर पोल्यूशन के लिए इस चीज़ पर ध्यान दिया गया और hence proof Delhi air pollution ख़त्म हो गया है। अब आता है प्लास्टिक सॉलिड वेस्ट, प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम। प्लास्टिक से बनी चीज़ों का ज़मीन और जल में इकट्ठा हो जाना प्लास्टिक प्रदूषण कहलाता है। ये बात तो हमने पीछे भी पढ़ी थी कुछ क्लासेस के अंदर। तो इससे वन्य जंतु और मानव के जीवन पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। बहुत बार आपने कभी ना कहीं कहीं ना कहीं देखा होगा कुत्ते, बिल्ली, भेड़, बकरे, गाय बहुत कभी प्लास्टिक खा लेती हैं, कुछ खा लेते हैं और उससे उनको इतना नुकसान होता है। और जो प्लास्टिक कचरा रोड पे पड़ा हुआ होता है, भाई वो तो जानवर है, उन्हें क्या पता, उन्हें किसने समझ दी है, उनके तो जो मुँह में आ गया उन्होंने खा लिया। तो वो चीज़ कि भाई उनको बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है और बेचारे मर जाते हैं, बहुत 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 ही ज़्यादा दर्दनाक मौत होती है। भारत में हर साल 56 लाख टन प्लास्टिक वेस्ट बनता है। दिल्ली अकेला 689.5 टन उत्पादन करता है, सिर्फ दिल्ली। प्लास्टिक पॉल्यूशन का प्रभाव ज़मीन पर, पानी पर और आसमान पर हमारे सभी तरीके के एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा पड़ता है। प्लास्टिक प्रदूषण जो है हमारा भूमि पर केमिकल तरीके से एक रिएक्ट करता है जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है। इससे प्लास्टिक की मौजूदगी से आ, बहुत तरीके की चीज़ें पैदा होती हैं जिससे सीधा सीधा कैंसर और महिलाओं में दिल की बीमारियाँ पैदा होती हैं। और कैंसर तो एक बहुत आम बीमारी हो गई है जिससे पहले के टाइम के लोग नाम तक नहीं लेते थे इसका, और अब ये बीमारी इतनी आम हो गई है कि हर दूसरे शख्स में ये बीमारी मिल जाती है। बहुत आम हो चुकी है बीमारी, कहीं ना कहीं का कैंसर ज़रूर होता है, वो भी सिर्फ पॉल्यूशन और सब चीज़ों को मिलाकर। सिर्फ हमारी मौत की वजह पॉल्यूशन और ये सारी चीज़ें बन रही हैं जिसका कोई वजूद नहीं है, जिसको समझना भी एक बहुत मुश्किल काम है कि भाई कैसे पॉल्यूशन कैसे इंसान को मार सकता है, लेकिन मारता है। ठीक है, तो प्लास्टिक पदार्थों को जलाना भी बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। इसमें से जलने के बाद जो जहरीली गैस निकलती है वो इंसान को जहरीला बना देती है।
इसमें से carbon monoxide, phosgene, nitrogen oxide, dioxin, ये सब कुछ निकलता है जो हमारे लिए बहुत ख़तरनाक साबित होता है। सबसे बड़ी चौंकाने वाली बात तो ये है स्टूडेंट कि एक किलो प्लास्टिक का कूड़ा जलाने पर तीन किलो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, जो ग्लोबल वार्मिंग का एक बहुत बड़ा रीज़न है। और इसका जो है बहुत ख़तरनाक इफ़ेक्ट लोगों पर पड़ा, ठीक है। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने कुछ ना कुछ किया और करने के बाद इन्होंने कुछ अलग तरीके की चीज़ें बनाई, जैसे 2016 में सॉलिड वेस्ट कंट्रोल वो अमेंडमेंट बनाया, एक्ट बनाया 2016 में। इसमें ये करा गया कि मेक इन इंडिया और ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस वाला जो था वो वो रखा गया पूरा, और उसके ही अकॉर्डिंग कि भाई प्लास्टिक का ये होगा वो होगा वगैरह होगा, सब कुछ चीज़ों को ध्यान में रखा गया कि ऐसा ना करना, वो करना, यूँ करना, ठीक है। और इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर एक भारतीय एक वर्ष में ये देखा गया कि 11 किलो प्लास्टिक का इस्तेमाल करता है, उसके बावजूद भी, खैर चलो कोई नहीं, तो उससे जाकर कम हो गया। खाली दिल्ली ही इतना करता था, लेकिन अब इतना कम हो गया है आ, हमारे एक्ट के बाद कि थोड़ा बहुत जो इफ़ेक्ट है वो कम पड़ता है। इस क्लास का हमारा लास्ट टॉपिक है वो है Bhopal gas tragedy. Student, Bhopal gas tragedy एकमात्र ऐसी चीज़ है जो ज़िंदगी भर दुनिया ख़त्म होने तक लोग नहीं भूल सकते। ये एक बहुत ख़तरनाक घटना हुई थी दो तीन दिसंबर 1984 के टाइम पर। दो तीन दिसंबर इसलिए बोला जा रहा है, दो की रात को हुई थी, तीन की सुबह हो गई थी, मतलब दो की शाम में ही हो गई थी ऑलमोस्ट, और फिर तीन की सुबह तक ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हुई। इनफैक्ट सच्चाई तो ये है कि आज तक इस गैस के वहाँ पर बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं कि कितना इसने इफ़ेक्ट किया है। जनरेशन्स पे बच्चे अपाहिज पैदा होते हैं, उनकी कुछ बच्चों की आँखें नहीं हैं, कुछ बच्चे एबनॉर्मल हैं, तो इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है इस गैस का वहाँ पर। और हुआ ये था कि तीन दिसंबर मतलब दो दिसंबर की आधी रात के बाद सुबह यूनियन कार्बाइड की फैक्ट्री से निकली जहरीली गैस मिथाइल आइसोसाइनाइड से हज़ार लोगों की जान चली गई। ये जो थी एक छोटी सी गलती की वजह से हुई थी। पाइप टूट गया था, हल्का सा क्रैक हो गया था, या फिर वो स्विच ऑफ करना भूल गए थे, ये अभी मुझे ध्यान नहीं है क्या बात हुई थी। आप चाहो तो उसको यूट्यूब पे सर्च करके देख लेना। इस पर एक सेपरेट मूवी भी बनी हुई है स्टूडेंट इंडिया में, इनफैक्ट फॉरेन कंट्री में भी बनी हुई है। तो हुआ ये था कि जब वो सब फैल गई थी ना, तो कोई नन्ही मौत नहीं हुई थी किसी की छोटी मोटी, जितने उस गैस के अंडर आए थे, हॉस्पिटल था, स्कूल था, इनफैक्ट उस टाइम पे शादियाँ हो रही थी, बहुत सारी चीज़ें, तो सब के फेफड़े जल गए थे अंदर से और सब मर गए थे। सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगी थी। लोग हॉस्पिटल भाग रहे थे तो भाग कर भी क्या करते, क्योंकि डॉक्टर्स खुद मर रहे थे, क्योंकि वो गैस अब ये थोड़ी कि हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल मैं नहीं जाऊँगी अंदर, गैस तो गैस है भाई, फैल गई, वो पूरे शहर में ही फैली है। तो इसके बाद लाखों लोगों की जान चली गई, बहुत लोगों के हेल्थ पर इफ़ेक्ट पड़ा।
मिट्टी खराब हो गई, एनवायरनमेंट ख़राब हो गया। इसकी वजह से भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड कॉरपोरेशन जो कीटनाशक दवाओं का उत्पादन करती थी, इसके द्वारा मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का भी यूज़ जो वहाँ पर होता था वो भी बंद कर दिया गया। भोपाल गैस ट्रेजेडी का यही मुख्य कारण बनी थी, क्योंकि इन गैस ने मिट्टी, तालाबों, जलाशय, इंसान, स्पेशली गर्भवती महिलाएँ, बुढ़े, बच्चे, इन पर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करा था, बहुत ज़्यादा। इसकी वजह से हज़ारों की संख्या में लोग विकलांग हो गए थे और हज़ारों की संख्या में लोग मर गए थे और ज़्यादातर लोग तो अपाहिज हो गए थे। और इसी की वजह से बहुत सारी चीज़ें जो हैं हमें ख़तरनाक देखने को मिली। इनफैक्ट भोपाल गैस ट्रेजेडी के बाद जिन बच्चों ने जन्म लिया वो विकलांग पैदा हुए और उस बीमारी से आज तक जूझ रहे हैं, जिससे उस टाइम पर इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा पड़ा था। और ये इतना भयानक सिलसिला था कि अगर हम इसको देखें या बहुत गौर से पढ़ें तो हमारी रूह कांप जाए, इतना भयानक चीज़ ये हुई थी। सिर्फ एक आधी रात और एक सुबह ने सबकी ज़िंदगी बदल दी थी। सब कुछ ख़त्म हो गया था, लाशें बिछी पड़ी थी और वहाँ की मदद के लिए जब कोई बचा ही नहीं था तो कौन किसकी मदद करता। लेकिन उसके बावजूद भी डॉक्टर्स थे, पुलिस वाले थे, सबने कोशिश करी कि लोगों को वहाँ से बाहर निकाल सकें, किसी और शहर भेज सकें, लेकिन जितने जा सके जा सके, बाकी सब उसकी चपेट में आ गए और उनके साथ ऐसा कुछ हुआ जिसको सुनकर या देखकर बहुत ख़तरनाक फील होता है। ओके स्टूडेंट, सो आप लोगों की environmental pollution and control unit four भी ख़त्म हो गई है, मुबारक ये। ठीक है, ये हमने कंप्लीट कर ली है। अब जो हमारी क्लास होगी उसमें हम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ देखेंगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, उनके आंसर भी साथ में देखेंगे कि लिखना कैसे है। ठीक है, एग्ज़ाम पैटर्न आपको ऑलरेडी बता दिया गया है, डेट शीट आपकी ऑलरेडी आ गई है टेंटेटिव वाली, बहुत सारे सब्जेक्ट की क्लासेस आपको ऑलरेडी दी जा रही है। इसके अलावा आपको किसी और की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ चाहिए तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram चैनल पे बोल सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.